तो आद में शेयर कर रही हैं आप सबी के साथ में एक शांदार बहुत डिलिशस और बहुत मज़दार पाकीजा चिकन बनानी की बहुत ही अलग नहीं रेसिपी इसे आप जरूर ट्राइ कीजिएगा बिल्कुल नियू रेसिपी है और बहुत ही मज़दार लगती है चले कैसे इस चिकन को बनाने के लिए मैंने 500ALK बोल्लेस चिकन लिया हुआ है और इसमें एक निंबुकी रज डाली है इसाथ इसमें मैं नमक डालूंगी तो नमक मैंने एक बड़ी चमर डाली है साथ में मैं लाव्यश्थकाफ पावडर एक टी स्पून एड कर रही हूं धनिया चिकन को यह सारे मसाले अच्छे से लगा देने हमें नीबो और दही चिकन को बहुत अच्छा मैरिनेट होने में हेल्प करेगा और टेंडर हो जाएगा यह चिकन तो इसको भी साइट पे कर लेते हैं आदे गंटे के लिए अब नेक्स टेप में कडाई ले लिए और उसमें ब एक जवित्री की फूल डाली है तेज पत्ता मैंने एक पीस लिया जिसको थोड़ा चुड़े चुड़े में तोड़ लिया है इसी के साथ एक चोड़े चमच मैं साबुत जीरा डाल रही हूं यह सारे खड़े मसाले आपको डालने इस तेल में और जैसे चटकने लगेंगे इनको अलका सब्सटर कर देना है अभी क्या होगा यह जो तेल रहे इसमें का फ्लेवर आ जाएगा इनके खुष्बू आ जाएगी और यह वर बहूत है अच्छा फ्लेवर फुल हो जाएगा गरम मसाले की खुष्बू से ृच्छा यह ज़ो रसपी हें बहुत जबरदस्थ जबनेगी यहां पर देखें यहां जो गरम मसाला है रहा है बहुत थेज आँच को नहीं दालना है हलका यह क्राकल हो ने लगे तो इसमें आप पांच शे पीस लाल सोखी एव को यहां पे यह में बहुत ज्ञादा तीकी जाला है और डाल कर इसको मैं एक दो मिनट अच्छे से फ्राइब कर ले रही हूं जैसे ही यहां पर प्यास ट्रांस्पेरेंट होने लगा है इसमें मैंने एक चोटा सा टुकड़ा अध्रक कर डाला है जिसको फर्दर मैंने चोटे पीसे में तोड लिया है अभी यहां पर मैं मैं क्या कर रही है और स्इल का प्यास के साथ में अच्छे मिला रही हूं इसको टॉके सहते हैं आप चया रहे हैं इन सारे मसालों के भुनने की तो इसको आप लिट से कवर करें और पांच मिट के लिए मीडियम फ्लेम पे कोकर लीजे पांच मिट में क्या होता है ना कि टमाटर वेगरा का मौश्चर निकलता है और यह मसाला बहुत अच्छे से फ्राय हो जाता है और अच्छा भुन जाता ह जब यह ड्राइ होने लगे तो इसको आप इस तरह से मिलाने के बाद में ठंडा कर लीजिए और ग्राइंड कर लीजिए पेस्ट बना लीजिए अभी इन दूसरे पैन में थोड़ा सा तेल गरम करना है यहां पर तेल थोड़ा सा जादा लगेगा तकरीबन चार बड़े च चुक हो रही थी और चिकन का जो मौश्चर है खुदके इसके जूसे निकलना शुरू हो गया तो एक बार बीच में चला देंगे वापस से लिट से कवर करेंगे और आगे के तीन-चार मिनट और कुक कर लेंगे जब तक मौश्य पूरा पूरा तरह द्राइन हो जाता और अब देखें यहां पे इसका मौश्य खतम हो चुका है और बस चिकन को हमें अच्छा से भून लेना है तब तक हमें इसको फ्राइ कर लेनी है और यह चिकन बहुत ही जबर्दस बनी है इस तरह से चिकन में जो मसाले लगा कर हम इसको हलका सा ग्रिल कर लेते हैं तो बहुत और इस प्यास को लगतर फ्राइ करते हुए डूल कुल लाइट गोल्डन ब्राउन कर लूंगी यास सुनेरी ब्राउन होगी भी अ कि इसमें सायारा पैस्ट साइयारा किया वह से टामाठर और गरम मसालों के साथ साथ में तैया हमने और साथ में घ्राइब बीच डाले थे वह थोड़ा पानी लगता है इस मसाले को अच्छे से भून लेते हैं और इसमें मिला देते हैं और अभी यहां पर प्यास के साथ में जब यह बहुन गया तो इसमें नमक डालिए क्यों कि नमक ग्रेवी में चीटे कम आई हैं और यहां पर बहुत अच्छा बबल सुट रहा है और हलका तेल सर्फिस पर नजर भी आ रहा है तो इस मासाले को हमें दीमी आज पर बुनना होता है वरना पूरा इसकी चीटे पड़ते हैं और इधर अधर बिखर जाता है तो इसलिए आप स्लो फ्लेम पर क अधर बढ़े पते डाले हैं फ्रेश अधर बारिक काटकर जरूर डालेगा इसके साथ इस रेसिपी में एक नजाकत एक क्यूंकि इसका नाम पाकीजा है तो इसके लिए मैं रहा है क्रीम आट करी हूं तो यहां पर दो बड़े चमश मैं और आली है आप चाहे तो घर की क्र अच्छ से मिलाने के बाद में आप इसको लिड लगा दीजे और लिड लगा कर तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे को कर लिजे बस यह रडी होगी ग्रेवी में कुख हो गई और बहुत ही मुझे की दिख रही है तो यह जो है न पाकीजा चिकन आप कभी भी कोई गेस्ट आ कुछ अलग सी रसपी है अलग साथ है बहुत ही मजे की लगे क्योंकि इंग्रेंट्स बहुत अलग है मसाले कर जो हमने दाले हैं गरब मसाले की यह अची बहुत भीनी-बिनी से खुश्बू आती है और बहुत अच्छा यह बन कर तेयार होता है तो बिलकुल पर्फिक कंसि और निकालने के बाद में इस तरह से आपसे उपर कर दिज्य करता एंद में और इशे लगिगई और थोड़ा साहरा धनिया के पत्ते डाले और यह लीजे फटा फट से बहुत ही घजब की बहुत ही मज़िदार बिल्कुल डिलीशस मज़िदार टेस्टी सा यह चिकन पाकीजा रेडी हो गया है तो आप भी यह नई अनोखी रेसिपी जरूर ट्राइ कीज़ेगा चिकन की जो के बहुत ही मज़िए की लगती है तो एक बार यह रेसिपी जरूर ट्राइ करें आप उमीद है आपको रेस्पी अच्छी लगी होगी और अगर आप इसे बनाएंगे तो आपको भी यह बहुत पसंद आएगी आपके महमानों को घरवालों को भी भाज आएगी अगर आपको कुछ नहीं रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं वहाँ पर आपको एक से बहतरी रेसिपी जरूर शीखेंगे एक बार चैनल विजिट करें और अच्छी रेसिपी देख लीजेगा इस recipe को enjoy किजिए बटर रोटी, तंदूरी रोटी या पराठी के साथ में मर्जी आपकी इसके साथ में आप सर्फ करना चाहते हैं और इसे एक बर enjoy कीजिए बहुत ही मज़ेकी लगेगी इस recipe को enjoy करें तब तक मैं मिलूंगी आपके साथ में नई धमागेदर recipe लेकर तब तक अपनो और अपनी family का ख्याल रखिएगा दूहां मियाद रखिएगा और राइंग्स वाचिंग्स वाचिंग्स वाचिंग्स